हेलो गाइज, मैं विकास आपका दोस्त स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Indian crypto IC में। गाइज, क्या आप भी Pi कॉइन में KYC कर कर के थक गए हैं और फाइनली इस तरीका का आपका भी रिजल्ट दिखाता है, या फिर आप KYC किए हैं लेकिन पूरा नहीं हुआ है, इन प्रोसेस दिखा रहा है लेकिन कंप्लीट नहीं हुआ है, इनकम्प्लीट दिखा रहा है, तो सारी सॉल्यूशन जो है आज की इस वीडियो में हम पूरा कर देने वाले हैं। यदि आपने माइन कर करके हज़ार दो हज़ार Pi कॉइन जो है कलेक्ट किए हुए हैं और आप KYC कंप्लीट नहीं किए हैं और फाइनली मेन नेट चेकलिस्ट आप पूरा नहीं करेंगे तो यकीनन वो कॉइन जो है आपके किसी काम का नहीं है। तो ये वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज की इस वीडियो में हम Pi KYC के स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने वाले हैं कि किस तरीका से आपको करना है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 14 मार्च 2023 को क्या होने वाला है Pi कॉइन में, और Pi की वैल्यू जो है वो कितना रुपए तक जा सकती है, और Pi कॉइन जो है किस Exchange पर list हो सकता है। सबसे पहले लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से यदि आप रखते हैं तो कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। और फाइनली लास्ट में हम बात करेंगे बोन टोकन लिस्टिंग को लेकर। तो गाइस चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ क्रिप्टो के रिगार्डिंग छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट्स देता रहता हूँ। तो चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले हम मार्केट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बिटकॉइन है वो काफ़ी बुरी तरीक़ा से पीटा है, यानी कि गिरा हुआ है। अगर जो पूरा मार्केट कैप की बात कर ली जाए 1.07 ट्रिलियन का हो चुका है, और वो भी 24 घंटे में आप देख सकते हैं कि साढ़े तीन परसेंट की डाउनफॉल भी दिखा रही है पूरा क्रिप्टो मार्केट। बिटकॉइन की अगर जो बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बाईस हज़ार तीन सौ अंठानवे डॉलर पर आ गया है। एक हज़ार डॉलर की यहाँ पर भारी गिरावट आई है गाइज बिटकॉइन में। और इसी का रीज़न है कि सारे जो अल्ट कॉइन मीम कॉइन है वो बुरी तरीक़ा से नीचे घसके हुए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि लगभग चार परसेंट नीचे गिर गया है बिटकॉइन। इथेरियम की बात कर ली जाए तो इथेरियम भी चार परसेंट नीचे आ गया है, एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर डॉलर पे कहीं ना कहीं ये ट्रेड कर रहा है। तो गाइज मार्केट का सिचुएशन जो है वो अभी बिल्कुल बुरा है, यहाँ पे एंट्री लेना बिल्कुल गलत साबित हो सकता है आपके लिए, थोड़ा सा आप रुक जाइए। चलिए अब हम बात कर लेते हैं फाइनली Pi के बारे में कि Pi की जो KYC है वो कंप्लीट क्यों नहीं हो रही है। पिछले वीडियो में मैंने आपसे बात किया था मेननेट चेकलिस्ट को लेकर, वहाँ पे मैंने सारी प्रोसेस जो है वो डन करके दिखाया था आपको, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे यूजर जो थे वो कहीं ना कहीं ये वाले चीज़ को पूरा नहीं कर पा रहे थे, यानी कि सबमिट योर KYC एप्लीकेशन, उनका KYC हुआ ही नहीं है तो एप्लीकेशन सबमिट कहाँ से होगा। तो वही चीज़ हम आज यहाँ पे बात करने वाले हैं कि KYC आप फाइनल हंड्रेड परसेंट कैसे पूरा करेंगे। तो फाइनली गाइज क्या आपका भी KYC नहीं हुआ है, क्या आपने KYC किया लेकिन पूरा नहीं हुआ है या इनकम्प्लीट दिखा रहा है, तो सारी ये चीज़ें जो हैं आज की वीडियो में पूरा हो जाएंगी। बस लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को आधा छोड़ के मत जाइएगा। तो चलिए अब हम आपको पूरी तरीका से लाइव करके वो चीज़ बता रहे हैं कि किस तरीका से आपको जो है KYC यहाँ पे कंप्लीट करना है। आप वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से चीज़ को आपको फॉलो करना है और फिर यहाँ से आप जो है वो KYC आपका इनेबल हो जाएगा, वर्क करने लगेगा। सबसे पहले कि यदि आप KYC करते हैं तो इस तरीका का रिजल्ट आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। यदि आता है तो घबराने की बात नहीं है। चलिए अब हम आपको स्क्रीन पे ले चलते हैं और किस तरीका से आपको यहाँ पे कुछ स्टेप को फॉलो करके और अपना KYC जो है वो इनेबल कर लेना है।
तो गाइज हमें सबसे पहले Pi network को ओपन करना होगा, जो आपका एप्लीकेशन होगा जिस पे आप माइन करते हैं उसको आपको ओपन करना होगा। और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको कुछ इस तरीका का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थ्री लाइन का यहाँ पे डॉट दिख रहा है, ये वाले थ्री लाइन पे आपको टच करना है। टच करने के बाद आपको कुछ इस तरीका का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और नीचे में आप आइएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि सपोर्ट पोर्टल, यहाँ पे सपोर्ट पोर्टल पे फाइनली आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद ये डायरेक्ट आपको मोबाइल ब्राउज़र पे ले जाए। और ओपन होने के बाद आपको फाइनली कुछ इस तरीका का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। आप नीचे आइएगा तो यहाँ देख सकते हैं कि KYC इन ईमेल रिक्वेस्ट, यानी कि जो मैसेज के रिक्वेस्ट के ज़रिए आप KYC यहाँ पे पूरा कर सकते हैं। तो फाइनली इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको कुछ इस तरीका का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इसका कुछ टर्म एंड कंडीशन है, आप इसको पढ़ सकते हैं। और फाइनली यहाँ पे जो ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया हुआ है वो ईमेल आईडी यहाँ पे डालना है, यूज़र नेम यहाँ पे डालना है। उसके बाद आप किस कंट्री से बिलोंग करते हैं यहाँ पे वो चीज़ करना है। उसके बाद नीचे में आप कौन सा एंड्रॉयड फ़ोन चलाते हैं, आई एस ओ या एंड्रॉयड चलाते हैं, उसके बारे में यहाँ पे डिटेल देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो फ़ोन है वो फाइनली किस एंड्रॉयड पे वर्क करता है उसके बारे में यहाँ पे लिखना है। और यहाँ पे आपको फ़ोन ब्रांड यानी कि आप कौन से मोबाइल को यूज करते हैं। उसके बाद कुछ यहाँ पे टिक चेक करना है, उसको हम बताएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे आपको अपना ईमेल वगैरह डाल कर दिखाते हैं। और फाइनली ये सब चीज़ डालने के बाद आपको फिर नीचे स्क्रॉल करना है। और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि issue with loading error we are processing in your data, इस पे आपको फाइनली चेक करना है, चेक टिक लगा देना है। उसके बाद आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि I don't get any KYC application to review, यहाँ पे आपको फाइनली चेक करना है। और चेक करने के बाद आपको फिर से नीचे आना है और फाइनली लास्ट में आपको नन पे जो है वो क्लिक कर देना है। और नन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं। इस डिस्क्रिप्शन में आप लिख दीजिए कि I am Not complete my KYC, please solve my problem, ऐसा कुछ मैसेज आप डाल दे सकते हैं। और फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्राउज का ऑप्शन आ रहा है। इस पे ब्राउज करके आप जो स्क्रीनशॉट है आपका, जिस समय आप KYC करते हैं और वहाँ पे आपको इशू आता है तो उसका स्क्रीनशॉट लेकर और फाइनली आपको यहाँ पे ब्राउज कर देना है। तो हम फाइनली ब्राउज पे क्लिक करते हैं, ये ले जाएगा मुझे फाइल मैनेजर पे और फाइल मैनेजर पे आने के बाद हम यहाँ से वो स्क्रीनशॉट यहाँ पे अपलोड करेंगे। यहाँ ये रही वो स्क्रीनशॉट और फाइनली यहाँ पे मैंने वो स्क्रीनशॉट जो है यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है, डन कर दिया है। देखिए आ गया है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं कि सेंड का एक ऑप्शन आ रहा है। इस सेंड वाले ऑप्शन पे फाइनली आपको क्लिक कर देना है। देखिए मैं सेंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर दिया और फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे एक मैसेज मिल गया कि thanks your reference is Pi network. ये जो ऑर्डर है कुछ चेक नंबर दिया हुआ है, उसके बाद फिर मेरा ईमेल है और कंफर्मेशन एंड अपडेट आपको जो है वो मेल पे ही मिलता रहेगा। तो गाइज KYC के रिगार्डिंग किसी प्रकार का भी मेल आता है तो आप मेल को चेक करते रहिएगा और अपना आधार कार्ड वगैरह जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे मांगे, पैन कार्ड वगैरह, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट, तो उस चीज़ को आप लेकर झट से KYC कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ ही मिनटों का समय मिलता है। तो ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा गाइज।
तो गाइज आपने देख लिया कि कुछ स्टेप को फॉलो करके आप KYC के लिए सबमिट कर सकते हैं। डायरेक्टली KYC का ऑप्शन अभी आपके पास नहीं आएगा। कुछ दिन पहले जिनका KYC पेंडिंग में था उनके लिए मैसेज आया था, उनका जो KYC था कंप्लीट हो गया था, लेकिन जो KYC अभी तक कंप्लीट नहीं किए थे उनको किसी प्रकार का भी मैसेज नहीं आया था। तो आप यहाँ पे फीडबैक जो है इनको देकर और अपना KYC जो फॉर्म है उसको आप इनेबल करवा सकते हैं। और फाइनली आपको ईमेल पे ध्यान देते रहना होगा, आपका आपने जो ईमेल आईडी डाला है उसको आपको चेक करते रहना होगा। KYC के रिगार्डिंग यदि कोई भी आपके ईमेल पे मैसेज आता है Pi कॉइन के रिगार्डिंग, तो आपको उस पर क्लिक करके KYC सबसे पहले पूरा करना है और आपके पास डॉक्यूमेंट आपको साथ में रखना है। ये नहीं कि KYC फॉर्म खोल लिया और डॉक्यूमेंट खोज रहे हैं, यहाँ पे चंद मिनटों का ही समय आपको दिया जाता है। तो ये जो बात है उसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं कि 14 मार्च 2023 को क्या होने वाला है। गाइज यहाँ पे 14 मार्च को Pi जो दिवस है यहाँ पे मनाया जाएगा, Pi डे मनाया जाएगा। तो यहाँ पे हो सकता है कि Pi कॉइन जो है वो फाइनली list हो जाए या फिर Pi कॉइन की लॉन्चिंग हो जाए। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट होगी, लेकिन ये फ्यूचर की चीज़ है, आने वाला अपडेट है। इसके बारे में तो मैंने आपको बता दिया कि 14 तारीख को क्या होने वाला है, Pi डे मनने वाला है। Pi डे के दिन हो सकता है कि यहाँ पे Pi coin launch हो जाए। वहीं पे अगली टॉपिक है कि सबसे ज़्यादा लोग Pi कॉइन को माइन करते हैं अपने मोबाइल से। लगभग 35 मिलियन यूजर इसके हो चुके हैं। आप देख सकते हैं पूरी दुनिया में 35 मिलियन यूजर हैं इसके। और Pi जो है अभी तक का सबसे बड़ा फ्री में माइन करने वाला ये कॉइन है, और वो भी मोबाइल से। बहुत सारे लोग जो हैं वो दिन प्रतिदिन दस हज़ार, पाँच हज़ार कॉइन जो है अपनी टीम के साथ जुड़कर कलेक्ट कर रहे हैं। तो जो लोग नए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए Pi coin download कीजिए और फाइनली माइनिंग आज से स्टार्ट कर दीजिए गाइज। क्या पता फ्यूचर में इसकी प्राइस जो है वो कहीं ना कहीं आपको एक हाई लेवल पर ज़रूर देखने को मिलेगी, क्योंकि इसकी सप्लाई जो है वो बेहद कम है। वहीं पे बात कर ले अगले टॉपिक की कि Pi की वैल्यू कितनी होगी, Pi कॉइन किस Exchange पे सबसे पहले आ सकता है। तो गाइज Pi की वैल्यू का तो अभी कुछ पता नहीं है, लेकिन जिस तरीका से यहाँ लोग माइन कर रहे हैं, इसके यूजर हैं, तो प्राइस यहाँ पे आपको एक अलग लेवल का ही देखने को मिलेगा। यानी कि आपको एक दो डॉलर पाँच डॉलर देखने को नहीं मिलेगा, इससे कहीं ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा Pi कॉइन की वैल्यू। और बहुत सारे लोग जो हैं वो मेननेट चेकलिस्ट को आउट होते ही यहाँ पे कॉइनों का आदान प्रदान भी कर रहे हैं अपने वॉलेट में। तो यहाँ पे लोग जो हैं इसकी खरीदारी भी कर रहे हैं, लगभग एक डॉलर आधे डॉलर की प्राइस पे Pi कॉइन को जो है एक दूसरे के साथ शेयर भी कर रहे हैं। तो ये आने वाला संकेत है कि Pi कॉइन की जो वैल्यू होगी वो एक अलग लेवल की ज़रूर होगी। Pi कॉइन सबसे पहले किस Exchange पे list हो सकता है, तो Exchange को लेकर यहाँ पे पूरा तरीका से ओपन नहीं हुआ है, लेकिन जब भी ये list होगा तो एक बड़े Exchange के साथ ही आएगा। और बड़ा Exchange आप जान सकते हैं कि दुनिया का अभी सबसे बड़ा Exchange Binance है, और Binance कुकॉइन ऐसे इतने बड़े बड़े Exchange हैं, तो फाइनली वहाँ पे आपको Pi कॉइन देखने को ज़रूर मिलेगा। इतनी बड़ी कम्युनिटी, इतना बड़ा होल्डर को लेकर चलने वाली कॉइन कहीं ना कहीं बड़े Exchange पे ही list को बेताब है। वहीं पे जो अगली टॉपिक है कि लॉन्ग टर्म में इसको रखना सही है कि गलत, गाइस बिल्कुल सही है। देखा जाए तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं लग रहा है, एक पैसे का आपका खर्चा नहीं है। मोबाइल की बैटरी, मोबाइल में माइनिंग फ्री, आपको यदि नेट बंद कर देते हैं तो भी इसकी माइनिंग जो है चलती रहती है। पूरे 24 घंटे में मात्र एक बार Pi को खोलकर और इसको जो है टैप कर देना है, इसकी जो माइनिंग है वो अपने आप होते रहेगी। तो यहाँ पे देखा जाए तो बिल्कुल सही है, आपको कुछ समय भी नहीं यहाँ पे लग रहा है। लेकिन इन फ्यूचर अगर ये लॉन्च होती है तो आपको एक अच्छा रिटर्न, अच्छा रिवार्ड देकर जरूर जाएगी। वहीं पे लास्ट अपडेट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बोन टोकन लिस्टिंग को लेकर है। तो गाइस शिबेरियम के आते ही बोन टोकन के प्राइस में भी आपको गजब का उछाल देखने को मिलेगा, लेकिन अभी यहाँ पे इसकी प्राइस जो है वो नीचे की तरफ ही जा रही है। आ, यदि ये कॉइन थोड़ा सा स्टेबल होता है तो वहाँ पे एंट्री लेना बिल्कुल सेफ रहेगा। और जैसे ही शिबेरियम आती है तो बोन और शिबा की प्राइस में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने को आपको मिलेगा। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। चैनल पे पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ क्रिप्टो के रिगार्डिंग छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट्स देता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट कॉइन की नेक्स्ट अपडेट को लेकर, तब तक के लिए अपने दोस्त विकास को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, थैंक यू.